Hello everyone, welcome you all. आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे गुरु गोरखनाथ जी के विषय में। इससे पहली वीडियो में हमने maharshi patanjali के विषय में पढ़ा था। यूजीसी नेट योग jrf की जो फर्स्ट यूनिट है उसमें महान योगियों का परिचय पूछा गया है। उसी क्रम में आज ये योगी की दूसरी लेक्चर सीरीज़ है जिसमें हम गुरु गोरक्षनाथ जी के विषय में पढ़ रहे हैं और maharshi patanjali की बात ही इसमें भी हम इनके पूरे बेसिक इंट्रोडक्शन से इनके यौगिक कंट्रीब्यूशन तक डिटेल में पढ़ेंगे। तो कुछ परिचय गुरु गोरखनाथ जी के विषय में यदि हम पढ़ें तो गुरु गोरक्षनाथ जी, इनको गोरखनाथ भी कहा गया है और ये हठयोग परंपरा के एक महान आचार्य माने जाते हैं। इन्होंने नाथ योग को काफ़ी प्रमोट किया, नाथ योग परंपरा से, हठयोग परंपरा से काफ़ी जुड़े हुए हैं, तो इसलिए इनको हठयोग परंपरा का एक सिद्ध योगी के रूप में जाना जाता है। अब इनका जन्म और जन्म स्थान, maharshi patanjali की ही भांति जो गुरु गोरखनाथ जी हैं इनके भी जन्मकाल और जन्म स्थान के सही सही जो विवरण है वो हमें प्राप्त नहीं है। अलग-अलग विद्वान यदि आप देखेंगे तो अलग-अलग इनके विषय में बताते हैं। जैसे कई विद्वान इनका जो जन्मकाल है वो विक्रम संवत 10वीं शताब्दी के मध्य मानते हैं, तो अधिकांश लोग इनका जन्म 11वीं से 12वीं शताब्दी के मध्य मानते हैं। जो पंडित राहुल सांकृत्यायन हैं वो इनका जन्मकाल 9वीं शताब्दी के मध्य मानते हैं। इस प्रकार आप देखेंगे कि अलग-अलग विद्वानों द्वारा इनका जो जन्म है वो अलग-अलग शताब्दियों में माना बताया गया है। और कई विद्वान जो है इनका जन्म रावलपिंडी में मानते हैं, जो आपको पता होना चाहिए कि रावलपिंडी अभी पाकिस्तान में है। अधिकतर विद्वान इनका जो जन्म स्थान है वो उत्तर प्रदेश के गोरखपुर ज़िले में मानते हैं और ये ज़्यादा ऑथेंटिक माना जाता है क्योंकि गोरखपुर ज़िले में आज भी गुरु गोरखनाथ जी के काफ़ी मंदिर हैं, वहाँ पर गुरु गोरखनाथ जी को काफ़ी माना जाता है। अब हम जानेंगे कि इनकी विषय में क्या जन्म कथा प्रचलित है, क्योंकि इनके जन्म के कोई विशेष प्रमाण प्राप्त नहीं है। तो यहाँ पर कई, यहाँ पर एक कथा जो है वो प्रचलित है कि किस प्रकार इनका जन्म हुआ है। तो एक कहानी के तौर पर आप इसको समझ सकते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग एक कहानी है जिसको यदि आप कहानी के तौर पर पढ़ें तो आपको इनकी जन्म कथा बहुत आसानी से समझ में आ जाएगी। ये माना जाता है कि एक बार जो गुरु मत्स्येंद्र नाथ जी थे वो भिक्षा मांगने के लिए निकलते हैं और एक घर के बाहर जब वो भिक्षा के लिए आवाज़ लगाते हैं तो वहाँ पर एक घर से ब्राह्मणी जो है वो भिक्षा लेकर बाहर आती है और और भिक्षा वो पात्र में जब डालती है तो रोने लगती है। जब मत्स्येंद्र नाथ जी वो उस ब्राह्मणी से रोने का कारण पूछते हैं तो वो गृहस्वामिनी, क्योंकि वो पुत्र प्राप्ति के लिए काफ़ी उत्सुक थी, तो उन्होंने पुत्र प्राप्ति के लिए आशीर्वाद के रूप में अपनी इच्छा व्यक्त करी। तो उस बार उस वक्त तुरंत ही जो गुरु मत्स्येंद्र नाथ जी थे उन्होंने उस ब्राह्मणी को चुटकी भर भभूत दे दिया और ये कहा कि वो इस औषधि रूपी भभूत का सेवन करे, उसके पश्चात उसका एक तेजस्वी पुत्र उसको प्राप्त होगा। और ऐसा कह के गुरु मत्स्येंद्रनाथ जी वहाँ से चले जाते हैं। अब क्या होता है, गुरु मत्स्येंद्रनाथ जी जाते हैं, थोड़ी देर में एक पड़ोसन वहाँ पर आती है और वो कि इस प्रकार के भभूत के सेवन से नुकसान ना हो जाए इस प्रकार कहती है। तो जो ब्राह्मणी है वो पड़ोसन की बातों में आ जाती है और नुकसान के भय से उसने वो जो भभूत गुरु मत्स्येंद्रनाथ जी द्वारा दी गई थी उसको गोबर के गड्ढे में फेंक दिया। अब बारह वर्ष बीत जाते हैं। बारह वर्ष बाद पुनः गुरु मत्स्येंद्रनाथ जी वहाँ उसी गांव में भिक्षा लेने के लिए आते हैं और उस घर के बाहर वो जब अलग जगाते हैं और उस घर से जब ब्राह्मणी बाहर आती है तो उसको देखकर गुरु मत्स्येंद्रनाथ जी कहते हैं कि अब तो तेरा बालक बारह वर्ष का हो गया होगा, क्योंकि बारह वर्ष बाद वो वहाँ आते हैं तो वो उसको देखने की इच्छा प्रकट करते हैं। वो कहते हैं कि मैं उसे देखना चाहता हूँ, वो कहाँ है। ये सुनकर जो ब्राह्मणी है वो संपूर्ण घटना कि किस प्रकार उसने जो बभूत थी उसको गोबर के गड्ढे में फेंक दिया, वो सब कुछ बताती है। तो गुरु मत्स्येंद्रनाथ जी उस जगह पर जाते हैं और अलख निरंजन की ध्वनि करते हैं, जिससे क्या होता है कि एक बारह वर्ष का तेजस्वी बालक बाहर निकलता है, गुरु मत्स्येंद्रनाथ जी के चरणों पर शीश नवाता है और आगे चलकर यही बालक गुरु गोरखनाथ के नाम से प्रसिद्ध हो जाता है। इस प्रकार गुरु गोरखनाथ जी का माना जाता है कि ये जन्म एक कथा यहाँ पर कही कही गई है। तो हमने जो अभी इनकी जन्म कथा के बारे में जान लिया। काफ़ी इंटरेस्टिंग एक कहानी के तौर पे आप इसको पढ़िए, जानिए। अब गुरु गोरखनाथ जी का यौगिक जीवन कैसा रहा, क्योंकि यूजीसी नेट jrf में आपको परिचय के बाद एक यौगिक कंट्रीब्यूशन पूछा गया है। maharshi patanjali का भी हमने इस तरह कंट्रीब्यूशन पढ़ा था, अब उसी तरह हम गोरखनाथ जी का पढ़ेंगे। क्योंकि गुरु गोरखनाथ जी को हाँ जो है उनके जो गुरु थे वो गुरु मत्स्येंद्रनाथ जी थे। और गुरु मत्स्येंद्रनाथ जी जो टॉप जो क्वेश्चन है ये कई बार पूछा गया है कि गुरु गोरखनाथ जी के गुरु का नाम क्या था। तो या मोस्ट आईएमपी मान के चलें कि ये क्वेश्चन इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इससे हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इनके गुरु का नाम गुरु मत्स्येंद्रनाथ जी था। तो नाथ संप्रदाय को जो इन्होंने संस्थापक गुरु मत्स्येंद्रनाथ जी माने जाते हैं, लेकिन बेशक वो नाथ संप्रदाय के संस्थापक रहे, लेकिन उस संप्रदाय को प्रचारित करने का, प्रसारित करने का जो कार्य किया वो गुरु गोरखनाथ जी ने किया। और गुरु गोरखनाथ जी को गुरु मत्स्येंद्रनाथ जी ने ही संपूर्ण योग की शिक्षा दी थी। तो उन्होंने इस नाथ संप्रदाय को, हठ योग की जो परंपराएं हैं उनको जन जन तक पहुंचाया, उसको पूर्ण रूप दिया, गुरु की शिक्षा से, योग की सिद्धियों से जो गुरु गोरखनाथ जी थे वो काफ़ी प्रसिद्ध हो गए। वो नाथ योग में काफ़ी प्रसिद्धि उन्होंने हासिल कर ली। उन्होंने भारतीय संस्कृति का जो संरक्षण है उसमें अपना योगदान दिया। तो इस प्रकार हमने इनकी कुछ योगदान को जाना। हम नाथ संप्रदाय जब वहाँ पर वर्ड आया है, शब्द आया है, तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि हमें पता हो कि नाथ संप्रदाय जो था वो नौ नाथों का एक ग्रुप था। इसमें जो नौ नाथ थे उनमें से जो इम्पोर्टेंट नाथ है उनका जो क्रम है वो मैं आपको बता दूं। मैंने पहले ही आपको बता दिया था कि नाथ संप्रदाय का जो जनक माना जाता है गुरु मत्स्येंद्र नाथ जी को माना जाता है, और फिर धीरे धीरे अन्य योगियों द्वारा इसको आगे बढ़ाया गया। तो मत्स्येंद्र नाथ जी इसमें आते हैं, गुरु गोरक्षनाथ जी इसमें आते हैं, जालंधर नाथ जी इसमें आते हैं। इसके अलावा इसमें हमारे जो फोर्थ नंबर के जो हमारे योगी हैं वो नागनाथ जी इसमें आते हैं, भ्रतरीनाथ जी यहाँ पर नाथ संप्रदाय के नौ नाथों में आते हैं, चरपटीनाथ इसमें आते हैं, कानिफ नाथ जी का नाम आता है, गहिनी नाथ जी का नाम आता है, और अंतिम नाम जो आता है वह है रेवण नाथ जी का नाम। इस प्रकार नाथ संप्रदाय हमारे नौ जो हमारे सिद्ध योगी हैं, जो नाथ नाथ संप्रदाय के प्रमुख योगी हैं, उनका यहाँ पर नाम आता है। तो हमने अभी नौ जो नाथ संप्रदाय के नौ हमारे योगी थे वो हमने पढ़ लिया। मत्स्येंद्र नाथ जी, गोरक्षनाथ जी, जालंधर नाथ जी, नागनाथ जी, भ्रतरीनाथ जी, चरपटीनाथ जी, कानिफनाथ जी, गहिनी नाथ जी, रेवण नाथ जी। तो नौ सम जो इनका आप नाथ संप्रदाय के इनको आप बाई हार्ट याद कर लें, क्योंकि ये प्रश्न यहाँ पर से पूछे जाने की कभी-कभी संभावना बन जाती है। अब गुरु गोरखनाथ जी के प्रमुख शिष्य कौन-कौन रहे? हालांकि गुरु गोरखनाथ जी के काफ़ी शिष्य रहे, लेकिन जो प्रमुख शिष्य रहे वो गहनीनाथ और चरपटीनाथ जी रहे, जिन्होंने गुरु गोरखनाथ जी के साथ काफ़ी मिलकर जो योग की परंपरा थी, नाथ परंपरा थी, उसको जन जन तक पहुंचाया। अब जो अक्सर पूछा जाता है गुरु गोरखनाथ जी के इस वाले यूनिट से, वो इनके कुछ जो ग्रंथ हैं उनका नाम। तो गुरु गोरखनाथ जी द्वारा काफ़ी ग्रंथ लिखे गए। यहाँ पर मैं कुछ इम्पोर्टेंट ग्रंथ ही डिस्कस करूँगी, जैसे कि सिद्ध सिद्धांत पद्धति। ये काफ़ी जाना माना हमारा नाम है सिद्ध सिद्धांत पद्धति, आपने सुना होगा। ये हमारी हठयोग की जो परंपरा है उसमें एक उसमें लिखा गया एक प्रमुख ग्रंथ है, काफ़ी इम्पोर्टेंट ये ग्रंथ है। उसके अलावा गोरख संहिता, आप जिस प्रकार नाम से भी इसको आप समझ सकते हैं गोरख संहिता, क्योंकि गोरखनाथ जी द्वारा लिखी गई है तो गोरख संहिता इम्पोर्टेंट है। योग मार्तंड जो है ये हमारे गुरु गोरखनाथ जी द्वारा लिखा गया है। इसके अलावा अवधूत गीता जो है वो हमारे गुरु गोरखनाथ जी द्वारा लिखी गई है।
उसके अलावा हमारा गोमुख कौमुदी, कौमुदी, जो गोमुख कौमुदी है वो भी हमारे गोरखनाथ जी द्वारा लिखी गई है। और जो अन्य है ये हमारी यहाँ पर हठयोग प्रदीपिका मैंने मेंशन कर दी है। आप हठयोग प्रदीपिका को, क्योंकि हठयोग प्रदीपिका स्वामी स्वात्माराम जी द्वारा लिखी गई है, तो यहाँ पर आप इसको आ, ये कर लें कि हठयोग प्रदीपिका का यहाँ पर डाउटफुल है, तो आप हठयोग प्रदीपिका के आ, को छोड़कर गोरख शतक आप आगे पढ़ लें कि गोरख शतक जो है वो हमारा गुरु गोरखनाथ जी द्वारा लिखा गया है। विवेक मार्तंड जो है वो हमारा गुरु गोरखनाथ जी के द्वारा लिखा गया है। योग चिंतामणि ये भी हमारा जो है गुरु गोरखनाथ जी के द्वारा लिखा गया है। तो इसमें जो प्रमुख ग्रंथ थे उसमें सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो हमारा योग मार्तंड काफ़ी इम्पोर्टेंट है और सिद्ध सिद्धांत पद्धति हमारा काफ़ी इम्पोर्टेंट है। ये अक्सर पूछे जाने वाले उसमें क्वेश्चन बन जाता है कि ये ग्रंथ किसने लिखा, क्योंकि अब क्वेश्चन का जो पैटर्न है थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता जा रहा है, तो वहाँ पर क्वेश्चन को कहीं से भी पूछे जाने की संभावना है, घुमा फिरा के पूछे जाने की संभावना है, तो कोई भी टॉपिक आपको छोड़ना नहीं है। गुरु गोरखनाथ जी, हम देखेंगे कि नेपाल में भी गुरु गोरखनाथ जी को काफ़ी माना जाता है। वहाँ पर गोरक्षनाथ जी को शिव गोरक्ष कहा जाता है। तो कभी-कभी ये क्वेश्चन भी बन जाता है कि शिव गोरक्ष जो है वो किस योगी को कहा जाता है, तो आप यहाँ पर ये भी इम्पोर्टेंट मार्क कर लीजिए कि गोरक्षनाथ जी ही शिव गोरक्ष जो है वो जाने जाते हैं। इस प्रकार हमने अभी आज की वीडियो में पूरा हमने गोरखनाथ जी के जन्म के विषय में, उनकी जन्म कथा के विषय में, उनकी यौगिक कंट्रीब्यूशन को हमने जाना। साथ ही साथ हमने जाना कि उन्होंने उनके नाथ संप्रदाय में कौन-कौन से हमारे योगी रहे हैं और हमारे क्या-क्या इसमें इनके ग्रंथ हैं। तो इस प्रकार गुरु गोरखनाथ जी हमारा जो योगी का जीवन परिचय है वो कंप्लीट हो जाता है। आप सभी इस टॉपिक को अच्छे से तैयार कर लें, क्योंकि ये हमारे PhD, YCB, BA yoga, MA yoga, NET JRF सभी में लगा हुआ है। यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर लें, शेयर कर लें, साथ ही साथ आप बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि हमारे अभी लगातार वीडियो की सीरीज़ चलेगी जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। ये जो video lecture series चल रही है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और बहुत सारे प्रीवियस पेपर को एक साथ रखकर, ध्यान में रखकर कंपाइल करके बनाई गई है। तो आप सभी इसको शेयर कर लें एंड thanks for watching.